Fruit cream बनाने के लिए जो हम क्रीम यहाँ यूज़ करेंगे ये है अमूल की फ्रेश क्रीम। इस तरह की फ्रेश क्रीम अब कई ब्रांड्स में आने लगी है, आपको जिस भी ब्रांड की मिल जाए आप वही यूज़ करें। मैं यहाँ amul fresh cream के दो डब्बे यूज़ कर रही हूँ। इसका एक डब्बा 250 ml का है, यानी कि मैं यहाँ 500 ml fresh cream use कर रही हूँ। डब्बे को अच्छी तरह दबा दबा कर सारी क्रीम इस तरह से निकाल लीजिए। कई लोग फ्रूट क्रीम में फ्रेश क्रीम के साथ whipped cream भी यूज़ करते हैं, लेकिन ये हर जगह इतनी आसानी से नहीं मिलती है, तो इसलिए हम यहाँ फ्रेश क्रीम से ही अपनी रेसिपी बनाएंगे, लेकिन इसके टेस्ट या कंसिस्टेंसी में इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो मैंने एक बोल में दोनों डब्बों की क्रीम निकाल ली है। इस क्रीम के अंदर काफ़ी लिक्विड होता है, हम इस लिक्विड को अलग निकाल लेंगे। ये देखिए, ये बिल्कुल ईजिली निकल जाता है। इस लिक्विड को निकालना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर हम इसे क्रीम में ऐसे ही छोड़ देंगे तो आप क्रीम को कितना भी फेंट लें, ये क्रीम थिक और फ्लफ़ी नहीं हो पाएगी। तो मैंने यहाँ सारा लिक्विड एक जगह निकाल लिया है, ये वेस्ट नहीं जाएगा। इसे हम किसी भी दूसरी डिश में यूज़ कर सकते हैं, चाहे हम इसे दाल मखनी में डाल सकते हैं या फिर हम इसे पनीर की भी किसी डिश में डाल सकते हैं। तो अब इस क्रीम को फेंटने के लिए मैं इसे एक बड़ी मिक्सिंग बोल में निकाल लूँगी, क्योंकि फेंटने के बाद क्रीम का वॉल्यूम बढ़ जाएगा। तो इसे फेंटने के लिए मैं यहाँ इलेक्ट्रिक बीटर यूज़ कर रही हूँ, इससे काम बहुत आसान हो जाता है। वैसे आप नॉर्मल हाथ वाली बैलून विस्क से भी इसे फेंट सकते हैं, मगर उससे टाइम और एफर्ट थोड़ा ज़्यादा लगेगा। तो पहले हम दो मिनट के लिए क्रीम को चलाकर इसे एक सार कर लेंगे। अब मैं इसमें दो टेबलस्पून गाढ़ा दही डाल रही हूँ। इसके लिए दही हमेशा ताज़ा ही लें, दही खट्टा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और दही का सारा पानी निकाल दीजिए। इसे या तो आप किसी बारीक छलनी से छान लीजिए या फिर मलमल के कपड़े से भी छान सकते हैं। बस इसमें पानी नहीं होना चाहिए, नहीं तो क्रीम पतली हो जाएगी। अब हमें क्रीम को तब तक फेंटना है जब तक कि ये फूल नहीं जाती। हमने इसमें whipped cream नहीं डाली है, इसीलिए वही कंसिस्टेंसी लाने के लिए हमें इसे करीब 15 से 20 मिनट तक फेंटना पड़ेगा। एक्चुअली whipped cream बड़ी जल्दी सॉलिड और फर्म कंसिस्टेंसी की आ जाती है, तभी वो केक की आइसिंग वगैरह के लिए यूज़ की जाती है। लेकिन अगर हम फ्रेश क्रीम को भी थोड़ा और फेंट लें तो इसमें भी वैसी ही कंसिस्टेंसी आ जाती है। बस बस जैसा मैंने शुरू में दिखाया था, इसमें लिक्विड बिल्कुल नहीं होना चाहिए। आप देख सकते हैं कि क्रीम गाढ़ी होनी शुरू हो गई है।
ये देखिए, इसमें कैसे सॉफ्ट पीक्स बन रही हैं और इसकी क्वांटिटी भी आप देख सकते हैं कि फूल के ऑलमोस्ट डबल हो गई है। अब हम इसमें दो टेबलस्पून पिसी हुई चीनी डालेंगे। इसे दो तीन मिनट के लिए और चला लेंगे ताकि चीनी अच्छी तरह क्रीम में घुल जाए। फ्लेवरिंग के लिए मैं इसमें एक टीस्पून प्योर वेनिला एसेंस डालूँगी। इस वेनिला एसेंस को मैंने घर पर ही तैयार किया है। अगर आप जानना चाहते हैं कि ये मैंने कैसे बनाया है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी डाल देंगे। सात से आठ कटे हुए बादाम, दस से बारह कटे हुए काजू, सात से आठ बारीक कटे हुए पिस्ता और यहाँ मैंने दो तरह की किशमिश ली है, नॉर्मल वाली ब्राउन किशमिश और ब्लैक रेजन जो केक्स वगैरह में भी डाली जाती है। इन सारे ड्राई फ्रूट्स को हमने इसी स्टेज पर ऐड कर दिया है। इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और क्रीम को तीन से चार घंटे के लिए फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख देंगे। आप यहाँ क्रीम की कंसिस्टेंसी देखिए, कितनी लाइट है और कितनी अच्छी तरह से फूल गई है। बिल्कुल लग ही नहीं रहा है कि हमने इसमें whipped cream नहीं डाली है। Fruit cream में डालने के लिए मैंने फलों में एक सेब लिया है, एक केला, एक आम और एक kiwi. kiwi को इस तरह से थोड़ा दबा कर देख लीजिएगा, अगर हल्का सा प्रेस करने पर ये दब रही है तो मतलब बिल्कुल रेडी है। इसके अलावा यहाँ मैंने आठ से दस खुरबानियाँ ली हैं क्योंकि अभी इनका सीज़न चल रहा है और बहुत ही मीठी आ रही हैं। और यहाँ मैंने कुछ अंगूर लिए हैं, सारे अंगूर नहीं डालेंगे, जितने ज़रूरी हैं उतने ही डालेंगे। तो चलिए पहले सेब काट लेते हैं। अगर आप सीज़न का ताज़ा या पतले छिलके का सेब ले रहे हैं तब तो इसको छीलने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर कोल्ड स्टोरेज का सेब है तो इसे छील लीजिएगा। तो पहले हम सेब काट कर अंदर के बीज निकाल देंगे और अब इसका छिलका उतार देंगे। अच्छा, इसमें फलों को आप कभी भी पहले से काट कर ना रखें, इन्हें आप तभी काटें जब आपको fruit cream सर्व करनी हो। Fruit cream में फल हमेशा सर्व करने से ठीक पहले ही डालने चाहिए। अगर आप पहले से उसमें फल डाल देंगे तो अगेन फल पानी छोड़ देंगे और क्रीम पतली हो जाएगी और Fruit cream हमेशा थिक ही अच्छी लगती है। सेब को छोटा-छोटा काट लेंगे। kiwi काटने के लिए आप इसके स्टेम वाली साइड में एक हल्का सा गोल कट लगाइए और इसे इस तरह से घुमा कर निकाल लीजिए। इसके बीच में स्टेम का एक हार्ड पार्ट होता है, ऐसे घुमाकर वो इजीली निकल जाता है। अब kiwi को भी हम छील लेंगे और इसके छोटे-छोटे टुकड़े काट लेंगे।
खुरमानियों को भी इस तरह से काट लेंगे और इसको भी ऐसे घुमाकर इजीली आप इसका बीज निकाल सकते हैं। ये देखिए कितने आराम से इसका बीज निकल गया। अब इसके भी आप छोटे-छोटे टुकड़े कर लीजिए। अंगूर भी हम काट कर डालेंगे, इसके दो दो तीन तीन टुकड़े कर लेंगे। Fruit cream में आप अपनी मनपसंद कोई भी सीजनल फ्रूट डाल सकते हैं। बस बनाते समय एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखिएगा कि इसमें कभी भी खट्टे फल मत डालिएगा, क्योंकि क्रीम का जो फ्लेवर होता है ना बहुत ही माइल्ड स्वीट होता है और उसमें मीठे फल ही अच्छे लगते हैं। खट्टे फलों से टेस्ट बिगड़ जाता है। इसके अलावा कोई सिट्रस फ्रूट जैसे पाइनएप्पल या किन्नू वगैरह भी नहीं डालना चाहिए। तो केला भी हम काट कर डालेंगे, केले का टेस्ट इसमें काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये सारे फल काट काट के मैं एक ही बोल में डालती जा रही हूँ। तो चलिए अब आम काट लेते हैं। आम का सीज़न हो तो आप इसमें आम ज़रूर डालें, क्रीम के साथ इसका फ्लेवर बहुत अच्छा जाता है। तो इस तरह से आम के स्लाइस में कट्स लगा के आप इजीली इसका पल्प निकाल सकते हैं और ऐसे स्क्वायर या डायमंड शेप में कटे हुए जो इसके टुकड़े होते हैं वो देखने में भी काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो फल तो सारे कट गए हैं, अब इसमें ठंडी ठंडी क्रीम ऐड कर देंगे। ये देखिए कितनी गाढ़ी गाढ़ी क्रीम बनकर तैयार हुई है। गर्मियों में इससे रिफ्रेशिंग डेजर्ट कोई हो ही नहीं सकता। ये बहुत ही टेस्टी और हेल्दी डेजर्ट है। तो अब क्रीम और फ्रूट्स को मिक्स कर लेंगे। इसमें सर्व करने से ठीक पहले फल काट कर मिक्स करिए और ठंडा ठंडा सर्व कीजिए। इन गर्मियों में एक बार तो इसे ट्राई करना बनता है। बनाने में भी आसान है और हेल्दी भी है। इसमें फ्रूट्स भी हैं, ड्राई फ्रूट्स भी हैं और अगर आप इसमें एक देसी ट्विस्ट देना चाहें तो वेनिला एसेंस की जगह इलायची पाउडर और केसर भी डाल सकते हैं या गुलाब जल डाल सकते हैं, ये आपकी चॉइस है। सर्व करने से पहले इसको हम थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे जिससे इसकी लुक और भी अच्छी आ जाएगी। तो मैंने इसको कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट से सजाया है और ऊपर से कुछ फल भी डालूँगी। तो ये पिस्ता मैंने पहले ही बचा कर रख लिए थे, तो इस पे मैंने थोड़े से कटे हुए पिस्ता डाले हैं, कुछ ब्लैक raisins डाल रही हूँ।
थोड़े से फलों के टुकड़े डाल देंगे। यहाँ मैंने kiwi डाल दिया है, थोड़ी खुरमानियाँ डाल रही हूँ। देखिए, लग रहा है ना कितना टेम्पटिंग, देखते ही खाने का मन करता है। So my dear friends, I hope कि आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.